हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज हम बात करने जा रहे हैं Astrology 2021, 2021 साल किसके लिए कैसा रहने वाला है। एक बहुत छोटी सी बात आ, इसके बारे में मैं आपको बोलूँगा। बेसिकली हमारी लाइफ में यही इवेंट होते हैं मेन में जो हम कहें तो। अब क्योंकि 2021 कुछ टाइम बाद आने वाला है तो अभी आप इंटरनेट या हम कह सकते हैं यूट्यूब भर जाएगा कुछ ऐसी वीडियो से जिसमें हम जानेंगे कि एरीज 2021 में कैसा रहेगा, टॉरस 2021 में कैसा रहेगा, टॉरस राशि वालों के लिए साल कैसा रहेगा, Mesh Rashi वालों के लिए साल कैसा रहेगा, कैप्रिकॉन, मकर, इन राशियों वालों के लिए 2021 कैसा रहेगा। इससे पूरा इंटरनेट भर जाएगा, पूरा यूट्यूब भर जाएगा। लेकिन मैं आपसे कुछ एक छोटी सी बात करना चाहूंगा। अगर आपको ये बात कहीं पे भी गलत लगती है तो प्लीज आप उस पर कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और मुझे बता सकते हैं कि इसमें से क्या हो सक क्या गलत है, राइट। अब आप एक आ, अगर हम इंडिया की बात करें तो 135 करोड़ आ, हमारी आबादी है, राइट। अब सपोज एरीज की ही अगर हम बात करें, एरीज राशि या एरीज लग्न की अगर हम बात करें तो करोड़ों लोग इस एरीज लग्न के होंगे, ठीक है। तो prediction जनरली क्या आती है एरीज 2021 के लिए, ये कि इस साल आप कैरियर में राइज करेंगे, इस साल फॉल करेंगे। तो क्या सारे एरीज वाले राइज करेंगे या सारे एरीज वाले फॉल करेंगे? सबके साथ एक ही चीज होगी क्या? करोड़ों लोगों के साथ एक ही चीज नहीं हो सकती, सबके साथ कुछ ना कुछ अलग होगा। prediction कभी भी राशि के बेस पे prediction नहीं होती। इसलिए नहीं होती क्योंकि आपका अपना चार्ट है, आपका अपना, अगर आप देखें कि अपना जो पर्सनल, मतलब पर्सनल आपका जो चार्ट होता है, टाइम, डेट ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ के मिलके बनता है, वही आपका फाइनल स्टेटस बढ़ाता है। एरीज वालों के लिए हो सकता है साल कितना ही खराब हो, लेकिन आप देखेंगे कि आप प्रोग्रेस कर रहे हैं। या फिर एरीज वालों के लिए साल बहुत ही अच्छी prediction आ गई और एरीज वालों आप देख रहे हैं, आपकी भी राशि एरीज है, आप देख रहे हैं आपकी लाइफ में फॉल हो रहा है। वो यही रीजन है कि आपका उस टाइम पे चार्ट अच्छा नहीं है, उस टाइम पे आपका एस्ट्रोलॉजिकल जो पर्सनल चार्ट है वो अच्छा नहीं है। कोई भी राशि की prediction से कुछ नहीं होता, कभी कुछ नहीं होता। ये इसका कोई रेलिवेंस नहीं है कि आप बोले कि एरीज वालों के साथ ऐसा होगा तो सारे एरीज वालों के साथ ऐसा हो जाएगा, नहीं, कभी नहीं होगा। जो डेली prediction आती है, अगर मैं वैसे बात करूं, मैं किसी को क्रिटिसाइज या ऐसी बात नहीं करूंगा, लेकिन उसकी अपनी कोई रेलिवेंस नहीं, क्योंकि अगर आपका टाइम खराब चल रहा है, दिन कितना ही एरीज वालों के लिए अच्छा हो, आपके साथ अच्छा नहीं होगा। लेकिन अगर आपका टाइम अच्छा चल रहा है तो दिन उस राशि के लिए कितना ही खराब हो, आप, आपका मन, आपका जो कैरियर होगा, हेल्थ होगी, ट्रैवल होगी, वो सभी कुछ अच्छी होगी।
राइट। तो एक छोटी सी चीज थी जिसके बारे में आपको अवेयर करना चाहता था, ताकि आप लोग अवेयर रहें इस बारे में कि राशि के बेस पे prediction कभी नहीं होती और ना कभी वो सही आती है। अगर हम कहते हैं आज Mesh Rashi वालों के लिए ये टाइम ऐसा रहेगा, नहीं, Mesh Rashi के करोड़ों लोग हैं और करोड़ों करोड़ों लोग के साथ एक चीज नहीं हो सकती, पहली चीज। सेकंड चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, एक क्वेश्चन था बहुत सारे लोगों का आता है कि Numerology जैसे हम पढ़ते हैं, मैं पढ़ाता हूँ या फिर prediction देते हैं, तो बहुत एक जेन्युइन सा सवाल आता है कि एक ही दिन में भी करोड़ों लोगों का बर्थ होता है, उसमें से लाखों लोगों का नाम भी सेम होता है, तो सभी के लिए कॉमन prediction कैसे हो सकती है? और ये क्वेश्चन बहुत रेलिवेंट है। इसका मैं आज आपको एक बहुत छोटा सा एग्जांपल दूंगा। जिस दिन सपोज कीजिए हम अभी हमारे पीएम है मोदी जी, जिस दिन मोदी जी का बर्थ हुआ था उस दिन बहुत लोगों का बर्थ हुआ था और हर कोई पीएम तो नहीं बन गया, और ये हकीकत की बात है। तो ये कहाँ से आता है? ये चीज आती है जब हम एस्ट्रोलॉजी और Numerology दोनों को मिक्स करते हैं। prediction कभी भी एक जगह से नहीं आएगी। ऐसा कभी नहीं होगा कि Numerology से ही आप अकेले prediction कर सकते हैं या एस्ट्रोलॉजी से भी ऐसे ही अकेले prediction कर सकते हैं। Numerology और एस्ट्रोलॉजी दोनों साइंस हैं जो कि एक दूसरे को कंप्लीट करती है। कुछ चीजें एस्ट्रोलॉजी में बहुत अच्छी हैं, कुछ चीजें Numerology में बहुत अच्छी हैं, तो जब हम दोनों को मिक्स करते हैं तो रिजल्ट आते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देता हूं। अगर मान लीजिए आपके एस्ट्रोलॉजी है, आपने मेरे काफी वीडियोस देखे होंगे, उसमें मैंने ये निकालना बताया है कि इसका मतलब क्या होता है। हमने कहा कि जुपिटर की महादशा चल रही है, जुपिटर सैटर्न के सब नक्षत्र में है और जो इसका सब लॉर्ड है वो है मान लीजिए केतु, फॉर एग्जांपल, ठीक है। अब सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन अगर मैं बताऊं आपको प्रोफेशन के लिए, वो होता है वो होता है टेन इलेवन। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ये मान लीजिए ये है, तो इसमें पॉजिटिव कॉम्बिनेशन क्या आ गए, टेन इलेवन पॉजिटिव है, इलेवन पॉजिटिव, इलेवन पॉजिटिव है, सिक्स और एट पॉजिटिव है, राइट। तो इसके लिए हम क्या prediction दे सकते हैं कि ये टाइम इसके कैरियर के लिए बहुत बढ़िया रहेगा, वो बहुत बड़ी छोटी मोटी ऑब्स्टेकल आएंगी लेकिन बहुत बढ़िया रहेगा। लेकिन ये तो हमने एक prediction दे दी, लेकिन अब हमें इसमें जरूरी है Numerology मिक्स करना। अब मान लीजिए Numerology में आ गया कोई नेगेटिव कॉम्बिनेशन, मैंने जैसे कि बहुत बार बताया है कि मैं जो मैंने रिवील किया हुआ है ऑनलाइन वो बता देता हूँ। ट्रिपल नाइन मैंने कहा कि कैरियर के लिए बहुत नेगेटिव होता है। अब मान लीजिए यहाँ पे ट्रिपल नाइन आ गया Numerology में, तो क्या होगा, सपोज कीजिए अगर हम एस्ट्रोलॉजी से एक इसको क्वांटिफाई करने की कोशिश करें, सपोज आपको फिफ्टी सपोज आपको फिफ्टी थाउजेंड का फायदा होना था प्लस में, क्योंकि अब Numerology नेगेटिव हो गई और हमें पता है कि कैरियर के केस में Numerology थोड़ा सा एस्ट्रोलॉजी से थोड़ा सा ज्यादा डोमिनेट करती है। तो जब हमने इन दोनों को मिक्स किया तो जो आप यहाँ से जो लॉस होना था वो आपको होना था ट्वेंटी के, तो जो हमने निकाल यहाँ से रिजल्ट आया तो कि आपको जो लॉस, जो आपको फायदा होगा वो थर्टी के का होगा। मतलब कहीं ना कहीं से आपकी पॉजिटिविटी खत्म कर दी Numerology ने।
अब वैसे ही अगर मैं इसको हटा दूं, यहाँ से ही हटा दूं, यहाँ पे बारह लिख दूं, ये आ गया आठ बारह, ठीक है, ये बहुत बुरा टाइम होगा, इवन इस टाइम पे जॉब भी जा सकती है किसी की, ठीक है। ये जो मैंने कॉम्बिनेशन अब लिख दिए है इसके टाइम पे अब जॉब भी जा सकती है, लेकिन एस्ट्रोलॉजी बहुत पॉजिटिव है, Numerology बहुत पॉजिटिव है। अब मैंने Numerology में जो आप पॉजिटिव कॉम्बिनेशन आपको बताया है, अगर एट एट आ जाए, आठ पहले से है महादशा में आ जाए एट, या एट पहले से है अंतर्दशा में आ जाए एट, या महादशा अंतर्दशा दोनों एट एट की हो जाए, ठीक है, या तो ये हो, अगर ये हो जाए तो क्या होगा, अब यहां से तो लॉस होना है फिफ्टी के का, बट क्योंकि डबल एट मैंने आपको बताया था कि विंडफॉल ऑफ मनी होता है, तो यहां से जो फायदा होना है वो आपको फिफ्टी फाइव के का, तो जो रिजल्टेंट आ गया वो आ गया आपको सिर्फ और सिर्फ फाइव के का फायदा होगा। मतलब जिंदगी जैसी थी वैसी ही चल रही है। अब यहाँ पे एरी मान लो आपको आपकी आपकी राशि है मेष, ठीक है, Mesh Rashi है। अब Mesh Rashi के लिए prediction जितनी मर्जी अच्छी हो जाए, आप लाइफ वैसी ही चल रही है नॉर्मली। ये आठ बारह अपना रिजल्ट तो देंगे ही देंगे कहीं ना कहीं, लेकिन डबल एट अपना प्रॉफिट भी दे देगा। तो है कि इनकन्वीनियंस बहुत ज्यादा रहेगी, लेकिन लाइफ गाड़ी चलती रहेगी। अब ये दोनों ही नेगेटिव हो गए। अब मान लीजिए यहाँ पे ट्रिपल नाइन आ गया, तो फिर ये तो बहुत, ये मेजर लॉस है, ये इवन you know मतलब जॉब लॉस की तरफ भी चीजों को दिखाता है। इस टाइम पे भले ही आपकी सपोज राशि मेष है, जैसा कि हम एग्जांपल लेते हैं, Mesh Rashi का 2021 में भविष्य कितना ही अच्छा हो, इनका कुछ नहीं हो सकता, ये ये टाइम इनका स्ट्रगल का ही रहेगा। तो बेसिकली जो prediction आएगी वो हम Astrology Numerology को लेके मिक्स करके prediction करेंगे। prediction कभी भी किसी राशि के बेस पे नहीं आती है। होप आपको ये अच्छा लगा होगा, तो प्लीज ये राशि और इन सब चीजों के आप चक्करों में ना पड़े तो ज्यादा बेटर रहेगा, because होना कुछ नहीं है, उनकी prediction के बेस पे होना कुछ नहीं है। सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो और आप एक जो भ्रांति फैली हुई है हमारे समाज में इस चीज़ को लेके, उस चीज़ को अगर आप हटाना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you very much.